हिमाचल प्रदेश में लोगों की समस्याएं सुनने के लिए सरकार की ओर से 22वां जनमंच कार्यक्रम 14 फरवरी यानी कल आयोजित होगा। पहले सरकार ने जनमंच की तारीख 30 जनवरी रखी थी, लेकिन कोविड महामारी को देखते हुए इसे स्थगित कर नई तारीख तय की गई है और अब 14 फरवरी को ये कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा। सरकार की ओर से कोविड महामारी के चलते बीते वर्ष नवंबर के आखिरी सप्ताह में आयोजित कैबिनेट में जनमंच कार्यक्रम स्थगित करने का निर्णय लिया गया था, लेकिन स्थिति नियंत्रण में आने के बाद अब दोबारा जनमंच कार्यक्रम आयोजित करने का निर्णय लिया गया है।
चौदह फरवरी को आयोजित होने वाले बाईसवें जनमंच की विधानसभा अध्यक्ष विपिन सिंह परमार चंबा, शहरी विकास मंत्री सुरेश भारद्वाज सोलन, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री सरवीण चौधरी हमीरपुर, विधानसभा उपाध्यक्ष हंसराज सिरमौर के पांवटा, शिक्षा मंत्री गोविंद ठाकुर कुल्लू मनाली, स्वास्थ्य मंत्री राजीव सैजल कांगड़ा, देहरा, ऊर्जा मंत्री सुखराम बिलासपुर के नैना देवी, वन मंत्री राकेश पठानिया मंडी के बल और खाद्य आपूर्ति मंत्री राजेंद्र गर्ग ऊना के चिंतपूर्णी में राज्य वित्त आयोग अध्यक्ष सतपाल सिंह सत्ती शिमला ग्रामीण में जनमंच में शामिल रहेंगे।
बहरहाल सरकार की ओर से लोगों की समस्याओं का मौके पर निपटारा करने के लिए शुरू किया गया जनमंच काफी हद तक सफल कहा जा सकता है। हालांकि जनमंच कार्यक्रम में खिंचाई होने के डर से सरकारी अधिकारियों व कर्मचारियों में हड़कंप जैसी स्थिति कई बार बन जाती है।